साथियों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel पर। आज के इस वीडियो में दोस्तों बात करने वाले हैं अपन गाय की नस्लों के बारे में। गाय की नस्लें बहुत ही एक इंपॉर्टेंट सा टॉपिक होता है जो कि पशुपालन से संबंधित हर एक एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। उसके अलावा पशुपालन से जुड़े हुए हर एक व्यक्ति को गाय की पहचान के, गाय की जो नस्ल होते हैं उनके लक्षणों का पता होना चाहिए। तो आज के इस वीडियो में दोस्तों गाय की नस्लों के बारे में अपन पता करेंगे, गाय की नस्लों के बारे में अपन पढ़ने वाले हैं कि गाय की नस्लें कौन-कौन सी होती है और उनमें क्या-क्या विशेषताएं पाई जाती है। तो देखिए दोस्तों आज का टॉपिक शुरू करते हैं अपन गाय की नस्लें। ठीक है, गाय की नस्लें। अब यहाँ पे देखिए एक वर्ड आ रहा है नस्ल। नस्ल का मतलब क्या होता है दोस्तों, जो ब्रीड होती है इसको कैसे समझे अपन। तो नस्ल का मतलब है दोस्तों ऐसे पशुओं का समूह जो उत्पत्ति में समान है, ठीक है, जिनका जो ओरिजिन है वो समान है, उत्पत्ति समान है, शारीरिक बनावट, शारीरिक जो रंग रूप है वो एक जैसा है, ठीक है, उनको क्या बोलते हैं, एक नस्ल के पशु बोलते हैं। अब यहाँ पे बात करेंगे अपन गाय की नस्लों की। तो अब ये जो नस्ल होती है दोस्तों, इनका पंजीकरण, पंजीकरण जो होता है नस्लों का पंजीकरण है, ये किसके द्वारा किया जाता है? तो इसके लिए दोस्तों एन बी ए जी आर यानी national bureau of animal genetic resources, ये एक संस्था है जिसका मुख्यालय है करनाल में, ठीक है, हरियाणा। ये भी अपने को ध्यान रखना अपने परीक्षा के दृष्टिकोण से इम्पोर्टेंट है कि जो गाय पालतू पशु होते हैं उनकी नस्लों का पंजीकरण कौन करता है, तो एन बी ए जी आर यानी national bureau of animal genetic resources ये संस्था करती है, जिसका मुख्यालय कहाँ पे है, करनाल हरियाणा में। अब बात करें दोस्तों गाय की, तो गाय की वर्तमान में जो पंजीकृत यानी रजिस्टर्ड ब्रीड हैं, रजिस्टर्ड ब्रीड यानी पंजीकृत नस्लें, रजिस्टर्ड ब्रीड्स की संख्या कितनी हो गई है, 53 हो गई है, ठीक है। तिरपन क्या है, गाय की रजिस्टर्ड ब्रीड है यानी पंजीकृत नस्लें, ये अपने को ध्यान रखना है, ठीक है। गाय की वर्तमान में पंजीकृत नस्लें कितनी है, 53 है। नवीनतम जो रजिस्टर्ड ब्रीड है, नवीनतम, नवीनतम रजिस्टर्ड ब्रीड या पंजीकृत नस्ल है वो है दोस्तों सांचोरी। ये ध्यान रखना है अपने को, गाय की नस्ल है सांचोरी, जो जालोर यानी सांचौर वाले रीजन में पाई जाती है, सांचोरी है। इसके अलावा एक कटानी है और एक है मोसीलम, मोसीलम। ये गाय की तीन नस्लें हैं जो कि नवीनतम रजिस्टर्ड की गई है एन बी ए जी आर के द्वारा, ठीक है। तो ये अपने को ध्यान में रखना है कि गाय की नस्लें कितनी है वर्तमान में रजिस्टर्ड, 53 है, और नवीनतम रजिस्टर्ड breeds कौन सी है, सांचोरी, कटानी और मोसीलम। ये तीन नस्लें नवीनतम रजिस्टर्ड ब्रीड हैं। अब बात करते हैं दोस्तों गाय की नस्लों के वर्गीकरण के बारे में। गाय की जो नस्लें हैं दोस्तों इनको अपन कैसे पढ़ेंगे ये आज के इस वीडियो में अपन देखने वाले हैं। तो गाय की नस्लों को दो भागों में विभाजित कर सकते हैं। सबसे पहले एक देसी गाय हो सकती है और एक विदेशी गाय हो सकती है, विदेशी नस्ल की, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए गाय की जो नस्लें हैं इनको मैं दो भागों में डिवाइड कर दूं, ठीक है। एक हो सकती है दोस्तों देसी गाय, ठीक है, इसको क्या बोल देंगे अपन, इंडिजीनस कैटल, इंडिजीनस, ठीक। देसी गाय को क्या बोला अपन ने, इंडिजीनस। एक हो सकती है विदेशी गाय जो बाहर से आई है, ठीक है, विदेश से आई है, इसको क्या बोल सकते हैं अपन, एग्जोटिक कैटल, ठीक। ये दोनों टर्म अपने को ध्यान में रखनी है, indigenous cattle and exotic cattle. अब देसी गाय जो होती है दोस्तों, इसको बात करें अपन तो तीन भागों में डिवाइड कर सकते हैं, ठीक है। नंबर एक मिल्च ब्रीड, ठीक है। नंबर दो इसमें ले सकते हैं अपन ड्रोट पर्पज ब्रीड, और नंबर तीन ले सकते हैं अपन ड्यूअल पर्पज ब्रीड, ठीक है। इंडिजीनस जो कैटल है, देसी गाय है, उसको मिल्च ब्रीड यानी दूध देने वाली गाय, दूध देने वाली यानी दुधारू गाय जिसे, जिसका पालन किसके लिए किया जाता है, दुग्ध उत्पादन के लिए। ऐसी गायों को किस श्रेणी में रखा जाता है, मिल्च ब्रीड में रखा जाता है। ड्रोट पर्पज में वो गायें आती है जिनका उपयोग किसके लिए किया जाता है, भार वाहन के लिए, यानी भारवाहक नस्लें आती है इसमें, ठीक है। बोझा ढोने के काम में जो गाय जो बैल आते हैं उनको किस ग्रुप में रखा जाता है, ड्रोट पर्पज ब्रीड या भारवाहक नस्लों में रखा जाता है। और ड्यूअल पर्पज का मतलब होता है दोस्तों दोहरी उपयोगिता। ड्यूअल का मतलब दोनों काम करती है वो, दोहरी उपयोगिता, दोहरी उपयोगिता वाली नस्ल है, ठीक है। तो दोहरी उपयोगिता वाली नस्लों में कौन सी नस्लों को रखते हैं अपन, जिनका पालन पोषण दुग्ध उत्पादन के लिए भी किया जाता है और भार ढोने के लिए भी किया जाता है। दोनों उद्देश्यों की पूर्ति करने वाली जो गाय की नस्लें होती है उनको किस क्लास में रखेंगे अपन, ड्यूअल पर्पज ब्रीड में रखेंगे। अब मिल्च जो ब्रीड्स होती है दूध देने के लिए जिनका अपन पालन करते हैं उसमें कौन कौन सी गायें लेते हैं अपन, तो देखिए दोस्तों यहाँ पे इसमें रखेंगे अपन सबसे पहले गिर को, ठीक है, गिर, गिर गाय हो गई। दूसरा रखेंगे अपन साहिवाल, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है बहुत ही ज़्यादा सभी परीक्षाओं के लिए। गिर लेंगे, साहिवाल लेंगे, उसके बाद में यहाँ पे ले लेंगे अपन थार पारकर, ठीक है, थार पारकर। और एक लेंगे अपन रेड सिंधी, कौन सी सिंधी, रेड सिंधी, ठीक है। थार पारकर को क्या बोल देते हैं अपन, वाइट सिंधी। वो आगे पढ़ेंगे अपन, सभी गायों के लक्षण पढ़ेंगे अपन, जो भी विशेषताएं हैं जहां से अपनी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है वो सारे पॉइंट यहाँ पे अपन देखेंगे। अभी अपन क्या देख रहे हैं, गायों का जो वर्गीकरण है वो कैसे किया गया उसको समझ रहे हैं। तो मिल्च ब्रीड्स कौन कौन सी हो गई, गिर हो गई, साहिवाल हो गई, थार पारकर हो गई, रेड सिंधी। ये चार गायें किसमें रखी जाती है, दूध देने वाली नस्लों में। भारवाहक जो नस्ल होती है दोस्तों इसमें रखा जाता है सबसे पहले अमृत महल, ठीक है, ये भारत की सबसे अच्छी ड्रॉट पर्पज ब्रीड होती है। नंबर दो रखा जाता है इसमें अपने नागौरी। नागौरी बैल राजस्थान के नागौर के रीजन की उत्पत्ति है। नागौर नस्ल के, नागौरी नस्ल के जो बैल होते हैं वो पूरे भारतवर्ष में फेमस है। ठीक है, राजस्थान के नागौरी बैल अपनी भारवाहक क्षमता के लिए पूरे भारतवर्ष में प्रसिद्ध हैं। इसके अलावा देखिए दोस्तों खिलाड़ी, एक नस्ल है खिलाड़ी जो कि महाराष्ट्र की सबसे अच्छी भारवाहक नस्ल है। इसके अलावा दोस्तों इसमें रखते हैं अपन होलीकर, ठीक है, जो साउथ इंडिया में पाई जाती है। एक है अपने कंगायम। इनके सभी के लक्षण, इनकी सभी की विशेषताएं आगे पढ़ेंगे अपन, ठीक है। कंगायम, खिलाड़ी हो गई, होलीकर हो गया, कंगायम हो गया। उसके अलावा एक देखते हैं अपन इसमें वेचूर, जो सबसे छोटी गाय होती है, ठीक है, छोटी पैरों छोटे पैरों वाली जो गाय होती है उसे क्या बोला जाता है, वेचूर बोला जाता है, ठीक है। एक होती है, एक होती है वेचूर, एक होती है बचूर, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों इसमें लेते हैं अपन मालवी। उसके अलावा इसमें रखते हैं अपन बदरी, पंवार, सीरी और लखीमी, लखीमी, ठीक है। ये सारे नाम ध्यान में रखने हैं अपने को। ये सारी किस प्रकार की नस्लें हैं, भारवाहक नस्लें हैं। अमृत महल हो गया, नागौरी हो गई, खिलारी हो गई, होलीकर हो गई, कंगायम हो गई, वेचूर हो गई, बचूर हो गई, मालवी हो गई, बद्री, पंवार, सीरी और लखीमी, ठीक है। ये सारी गायें हैं, वो किस प्रकार की गायें हैं, भारवाहक श्रेणी की गायें हैं, ठीक है, भारवाहक श्रेणी की नस्लें हैं। अब बात करते हैं दोस्तों ड्यूअल पर्पज की, जो दोहरी उपयोगिता, जिनका पालन पोषण, दुग्ध उत्पादन और भार ढोने दोनों उद्देश्यों की पूर्ति के लिए किया जाता है, उन्हें क्या बोलते हैं अपन, ड्यूअल पर्पज ब्रीड। तो इसमें रखेंगे दोस्तों अपन हरियाणा, ठीक है। हरियाणा नस्ल की जो गाय होती है वो सबसे अच्छी दोहरी उपयोगिता वाली गाय होती है, बेस्ट ड्यूअल पर्पज है ये, ठीक है। आगे पढ़ेंगे ये सारी चीज़ें, अभी केवल अपन इनके नाम देख रहे हैं। हरियाणा हो गई। इसके बाद में देखिए दोस्तों इसमें लेंगे अपन राठी गाय, ठीक है, राजस्थान की कामधेनु है राठी। उसके बाद में लेंगे अपन यहाँ पे कांकरेज। उसके अलावा यहाँ पे लेंगे अपन मेवाती। उसके अलावा यहाँ पे लेंगे अपन डियोनी। उसके अलावा लेंगे डांगी। इसके अलावा लेंगे दोस्तों निमारी। उसके अलावा लेंगे यहाँ पे ओंगल, ये जो सारी नस्लें होती है दोस्तों, ये किस प्रकार की नस्लें होती है? दोहरी उपयोगिता यानी ड्यूअल पर्पज की ब्रीड है। तो ये सारा जो भी अपन ने पढ़ा है milch breed, drought purpose, dual purpose, ये जो क्लासिफिकेशन है, ये जो वर्गीकरण है, ये अपने को याद होना चाहिए, ठीक है। इसमें से किसी भी प्रकार का प्रश्न आए, जैसे कंगायम किस श्रेणी की गाय है, डॉट पर्पज है, दूध देने वाली है, दोहरी उपयोगिता वाली है, तो अपन सही कर सकते हैं, ठीक है। डांगी किस प्रकार की नस्ल है, ड्यूअल पर्पज की नस्ल है, तो ये अपने को पूरा क्लियर होना चाहिए। इसके अलावा देखिए दोस्तों, आगे देखेंगे अपन एग्जोटिक कैटल। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, एग्जोटिक जो कैटल होती है इसमें चार नस्लें हैं जिनके बारे में अपन पढ़ेंगे, इंपॉर्टेंट ब्रीड्स जो हैं। सबसे पहली है एच एफ, होलिस्टीन फ्रीजियन, ठीक है, इसका ध्यान रखना अपने को। सर्वाधिक दूध देने वाली ये गाय होती है, जिसका उत्पत्ति स्थल कहाँ है, होलैंड है। ये आगे सारे डिटेल अपन इसकी पढ़ने वाले हैं। नंबर दूसरा अपन इसमें पढ़ेंगे दोस्तों जर्सी कैटल, ठीक है। जर्सी का उत्पत्ति स्थल कौन सा है, कहाँ पे पाई जाती है ये, न्यू जर्सी यानी इंग्लैंड के अंदर पाई जाती है। और जर्सी गाय का जो दुग्ध होता है उसमें सर्वाधिक फैट परसेंटेज होता है विदेशी गायों में। ये आगे पढ़ेंगे सारे टॉपिक, सारे पॉइंट्स। अभी नाम देख रहे हैं अपन केवल एच एफ हो गया, जर्सी हो गया। इसके अलावा नंबर तीन पे देखेंगे अपन ब्राउन स्विस। कौन सी स्विस? ब्राउन स्विस। ये कहाँ पाई जाती है? स्विट्जरलैंड में। नंबर चार देखिए दोस्तों, इसमें लेंगे अपन आयरे सायरे। कौन सी गाय? आयरे सायरे। गाय की सबसे सुंदर नस्ल है भाई सब ये। आयरे सायरे क्या होती है? Most beautiful cattle, Ayrshire विदेशी नस्ल है, ठीक है। एच एफ हो गया, जर्सी हो गया, ब्राउन स्विस हो गया, आयरे सायरे। तो ये चार नाम अपने को एग्जोटिक कैटल में ध्यान में रखने हैं। तो अभी तक अपन ने क्या पढ़ लिया, गाय क्या होती है, गाय की नस्ल क्या होती है, कितनी पंजीकृत नस्लें हैं, गायों की नस्लों का पंजीकरण कौन कर सकता है, नवीनतम जो पंजीकृत नस्लें हैं वो कौन सी है, वो देसी और विदेशी गायों को किस प्रकार से अपन ने क्लासीफाई किया है, ठीक है। इंडिजिनस कैटल को मिल्च ब्रीड, ड्रोट ब्रीड और ड्यूअल पर्पज में डिवाइड किया है, जबकि एग्जोटिक कैटल को इस तरीके से अपन ने देखा है। तो आज की क्लास में अपन ने ये सामान्य सा वर्गीकरण गायों की नस्लों के बारे में पढ़ा है, जिसमें अपन ने सभी गायों की नस्लों के नाम देखे हैं। नेक्स्ट क्लास में अपन एक एक ब्रीड को विस्तृत में डिटेल में पढ़ेंगे और उसमें जो भी क्वेश्चंस बनते हैं, जो भी पॉइंट्स हैं अपनी एग्जाम में आने लायक, उनको अपन यहाँ पे देखने वाले हैं। धन्यवाद।